नमस्कार दोस्तों, Employee Khabar चैनल के एक और नए वीडियो में आप सभी दोस्तों का फिर से एक बार स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि recently EPFO employee provident fund organisation की ओर से अपने PF खाता धारकों के लिए यहाँ पर एक नई सुविधा प्रोवाइड की गई है कि उनका जो बैंक का केवाईसी है वो जो है अब यहाँ पर ऑटोमेटिक बैंक से ही अप्रूव हो जाएगा। उसके लिए उसे employer के ऊपर यहाँ पर डिपेंड करने की ज़रूरत नहीं होगी। लेकिन जब यहाँ पर PF खाता धारक अपनी बैंक केवाईसी करने जा रहे हैं तो उन्हें यहाँ पर लोडिंग वाली प्रोसेस दिखाई जाती है और लोडिंग प्रोसेस के बाद उनकी जो केवाईसी है यहाँ पर अप्रूव नहीं हो रही है। तो इस प्रॉब्लम का solution भी आज के इस वीडियो में यहाँ पर बताऊंगा और साथ ही आपको SBI State Bank of India के एक अकाउंट नंबर से केवाईसी अप्रूव करके भी लाइव प्रूफ यहाँ पर आज के इस वीडियो में दिखाने वाला हूँ। तो आप भी एक PF खाता धारक है, PF में आपका भी पैसा कटता है और आपको भी यहाँ पर बैंक केवाईसी अप्रूव करनी है तो इस वीडियो को शुरू से आखिरी तक आप जरूर देख सकते हैं। सबसे पहले EPFO मेंबर पोर्टल पर अपने यूएएन नंबर, पासवर्ड और ये कैप्चा डालकर लॉगिन करेंगे। यहाँ मैनेज वाले सेक्शन में एक केवाईसी का ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा है। इस केवाईसी के सेक्शन पर हमें जो है क्लिक करना है। इसके बाद जो आपकी केवाईसी होती है वो बैंक की हो, पेन कार्ड की हो या आधार कार्ड की हो, उसका ऑप्शन यहाँ पर ओपन हो जाता है। इसमें से हम बैंक केवाईसी वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे। अब यहाँ पर जो है आपका बैंक का खाता नंबर आपको यहाँ पर देना है। यहाँ ध्यान रखें कि यदि आपके पास SBI State Bank of India का खाता नंबर है तो वो दे, क्योंकि केवल अभी SBI State Bank of India के खाते नंबर ही यहाँ पर ऑटोमेटिक अप्रूव किए जा रहे हैं। बाकी बैंकों का खाता नंबर यदि आप देते हैं तो वो आपके employer के पास उसकी रिक्वेस्ट जाएगी और जब employer उसे जो है अप्रूव करेगा तभी यहाँ पर जो है आपकी बैंक केवाईसी अप्रूव होगी। तो मैं अपने यहाँ पर State Bank of India SBI का खाता नंबर यहाँ पर देता हूँ। अगेन यहाँ पर दूसरी जगह पर भी आपको अपना खाता नंबर, कंफर्म खाता नंबर यहाँ पर जो है करना है। और यहाँ आपके सामने एक आईएफएससी कोड डालने का ऑप्शन आ रहा है। तो यहाँ पर जो भी आपका बैंक पासबुक में आईएफएससी कोड दिया है वो आईएफएससी कोड यहाँ पर आपको डालना है। इसके बाद यहाँ पर वेरीफाई आईएफएससी पर हम क्लिक करेंगे और इसके बाद आप देख पा रहे होंगे कि हमारा जो आईएफएससी कोड है ये यहाँ पर वेरीफाई हो चुका है। लेकिन इसे हम जैसे ही यहाँ पर सेव बटन पर क्लिक करते हैं तो एक लोडिंग का ऑप्शन यहाँ पर लिखा हुआ आ रहा है और यही लोडिंग यहाँ पर जो है चलते रहती है। इसे मैंने एक घंटे, दो घंटे और चौबीस घंटे बाद भी यहाँ पर देखा तो यही प्रॉब्लम यहाँ पर आ रही है। लेकिन इसका एक solution भी है। इस मेथड को यदि आप फॉलो करते हैं तो ये लोडिंग वाली प्रोसेस आपके सामने नहीं आएगी। इसके लिए आपको क्या करना है कि आपको जो आपका PF का खाते से आप लॉगिन यहाँ पर कर रहे हैं, यानी कि EPFO की जो वेबसाइट है ये आप क्रोम ब्राउज़र में ओपन नहीं करके मोजिला फॉक्स प्रो वाले जो ब्राउज़र होते हैं, मोजिला ब्राउज़र है, फॉक्स प्रो ब्राउज़र है, इसमें आपको जो है यहाँ पर ओपन कर रहा है। मैं इसे मोजिला ब्राउज़र में ओपन करता हूँ, वापस से अपना यूएनएन नंबर, पासवर्ड और कैप्चा यहाँ पर डालता हूँ। मैनेज वाले ऑप्शन से केवाईसी को सेलेक्ट करेंगे और अब यहाँ पर बैंक केवाईसी को सेलेक्ट कर लेंगे।
बैंक केवाईसी में यहाँ पर देखिए हमारा नाम जो है ऑटोमेटिक यहाँ पर आ जाता है। यहाँ पर जो है हमारा SBI State Bank of India का अकाउंट नंबर हमें देना है। अगेन यहाँ पर जो है हमें हमारे अकाउंट नंबर को कंफर्म यहाँ पर करना है और इसके बाद में यहाँ पर आईएफएससी कोड हमारा डाल देना है। ये सारी डिटेल आपको आपके बैंक अकाउंट की पासबुक में मिल जाएगी। यहाँ पर वेरीफाई आईएफएससी कोड पर क्लिक करते हैं, जिसके बाद ये यहाँ पर आपको बता देगा कि आपका कौन सी बैंक में यहाँ पर खाता है, कौन से शहर की बैंक में आपका खाता है और आपका आईएफएससी वेरीफाई हो जाएगा। और इसके बाद यहाँ पर सेव वाले बटन पर क्लिक करते हैं। सेव वाले बटन पर क्लिक करने के बाद आपके बैंक से जो भी यहाँ पर मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड होगा, उस रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी जाएगा। वो वाला ओटीपी जो है आपको यहाँ पर डालना है। जैसे कि मेरा ओटीपी यहाँ पर आ चुका है, मैं ओटीपी यहाँ पर इनपुट कर देता हूँ और ओटीपी इनपुट यहाँ पर करने के बाद यहाँ पर जो है अब आप यहाँ पर देखेंगे कि हमारा जो केवाईसी है ये यहाँ पर पेंडिंग में चला गया है, यानी कि बैंक इसे जो है अप्रूवल कर देगा। ये अप्रूवल की प्रोसेस यहाँ पर केवल 24 घंटे की होती है। 24 घंटे के अंदर ही आपकी केवाईसी यहाँ से जो है अप्रूव हो जाती है। लेकिन यहाँ पर ध्यान आपको ये रखना है कि केवल SBI State Bank of India के बैंक खाता धारकों का ही यहाँ पर जो है अभी 24 घंटे के अंदर केवाईसी अप्रूव विथआउट एम्प्लॉयर के यहाँ पर हो रहा है। बाकी किसी और बैंक का आपका खाता है तो अभी उसके लिए ये रिक्वेस्ट एम्प्लॉयर के पास जा रही है और ये एम्प्लॉयर के ऊपर डिपेंड करता है कि वो आपकी केवाईसी कब अप्रूव यहाँ पर करे। तो आपका भी ईपीएफ़ओ में खाता है, आपको भी बैंक का केवाईसी करवानी है और स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का आपको खाता है तो आप इस प्रोसेस को फॉलो करके अपनी केवाईसी यहाँ पर जो है करवा सकते हैं। तो आई होप दोस्तों आज के इस वीडियो में दी गई ये इन्फॉर्मेशन, ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। ये वीडियो जानकारी आपको अच्छी लगी हो, वीडियो को लाइक शेयर, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में किसी जानकारी के साथ, तब तक के लिए बनी रहिए एम्प्लॉय खबर चैनल के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।